दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। मैं हूं Urmilesh. दोस्तों, किसी ने अब तक आईआईटी में पढ़े और मैग्सेसे अवार्ड पाए Arvind Kejriwal से ये नहीं पूछा कि आप भारतीय मुद्रा को, यानी भारतीय नोट जो होते हैं हमारे, उनको धार्मिकता के दायरे में कैद क्यों करना चाहते हैं? क्यों नहीं आप पहले लक्ष्मी गणेश की तस्वीरें अपनी पार्टी के झंडे पर लगाते हैं? क्यों नहीं लगाते? शुरुआत घर से की जाती है और आपकी पार्टी भी आपके घर की ही है। पहले पार्टी के झंडे से शुरू कीजिए। हो सकता है झंडा पर देवी देवताओं की तस्वीरें देखकर वोटरों का बड़ा हिस्सा आपकी तरफ और झुके और आज से भी बड़े नेता आप बन जाएं। जितने आज आप हैं उससे भी बड़ी आपकी हैसियत हो जाए। दोस्तों, Aam Aadmi Party के नेता और दिल्ली के मुख्यमंत्री ने नोटों पर लक्ष्मी गणेश, जो हमारे हिंदू समाज की जो बड़ी कम्युनिटी इस देश में है, बहुत विशाल संख्या है, उसमें वो देवी देवता के रूप में पूजे जाते हैं। तो लक्ष्मी गणेश की तस्वीर लगाने वाला उनका जो ये बयान दिया है उन्होंने, वो सिर्फ बयान ही नहीं दिया, उन्होंने इस बारे में प्रधानमंत्री से भी कहा है कि चिट्ठी भी लिखी है संभवतः कि वो ये काम जल्दी कराएं, इससे उनका विचार है कि देश में आर्थिक समृद्धि आएगी। यानी भारतीय अर्थव्यवस्था के उत्थान और पतन का एक नया वो दर्शन भी पेश कर रहे हैं कि अर्थव्यवस्था हमारी देवी देवताओं के कारण ऊपर जाएगी। अब मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि भाई अमेरिका है, रूस है, चीन है, जापान है, फ्रांस है, ये देश काफ़ी समृद्ध हैं आर्थिक रूप से। क्या इनके नोटों पर, इनके इनके अलग-अलग जो करेंसीज हैं, सब पर देवी देवताओं की तस्वीरें हैं? मैंने किसी पर नहीं देखी हैं। हो सकता है कि जो हमारे आ, आ, Aam Aadmi Party के नेता हैं, जो इंजीनियर से आयकर अफसर, फिर समाज सुधारक और अब राजनेता बन बैठे हैं, वो Kejriwal साहब ने ऐसा देखा हो कहीं। मुझे ऐसा लगता है कि ये देश में देवी देवताओं की तस्वीर अगर नोट पर डाल दी जाए, इससे समृद्धि आएगी, ये एक हास्यास्पद बयान है। ये इस पर सिर्फ हंसा जा सकता है। जो लोग भी आर्थिक मामलों के जानकार हैं, जिनको भी आर्थिक तंत्र के बारे में मालूम है, उन्हें इस तरह की बात कम से कम नहीं सोचनी चाहिए। बहरहाल, अब हम आते हैं Kejriwal साहब की पार्टी राजनीति के तेजी से बदलते रूप और रंग पर। आखिर क्यों हो रहे हैं Kejriwal इस कदर हिंदुत्ववादी? वैसे तो वो पहले से ही हिंदुत्ववादी हैं, जहां तक मैंने समझा है, पर भाजपा से अपने को कुछ अलगाना भी तो उनको रहा है।
तो इसलिए वो एक तरफ नोटों पर देवी देवता की मांग करते हैं, तो दूसरी तरफ भाजपा की तरह खुलकर उग्र मुस्लिम विरोध न दिखाने की उनकी रणनीति भी दिखती रही है। केंद्र सरकार या भाजपा के मुस्लिम दमन, गिरफ्तारी, सीएएनआरसी के जैसे मसलों पर वो आमतौर पे खामोश रहते हैं। कल्पना कीजिए कोई मुस्लिम लीडर, कोई मुस्लिम एक्टिविस्ट, कोई मुस्लिम इंटेलेक्चुअल अगर अरेस्ट किया जाता है बिल्कुल झूठे आरोपों में भी, तो उस पर कभी वो बयान नहीं देते। लेकिन वो स्वयं मुस्लिम लोगों पर अटैक नहीं करते, यानी उन पर हमलावर नहीं होते, किसी वैचारिक हमले की बात मैं कर रहा हूं, या कोई इस तरह का अटपटा बयान भी नहीं देते। लेकिन हिंदुत्ववाद की चाशनी जो है उसमें वो राजनीति को जरूर हमेशा उसको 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 डालते हैं उस पर। तो ये जो उनकी उनकी जो बात है कि एक तरफ वो पार्टी उनकी सेकुलर होने की कोशिश करती है कि वो दिखे कि वो बिल्कुल अलग है BJP से, वो हिंदुत्ववादी तो है लेकिन मुस्लिम विरोधी नहीं है। लेकिन जब इश्यूज आते हैं सेकुलरिज्म के, संवैधानिकता के, तो वो बिल्कुल हट जाते हैं और वो बिल्कुल BJP के पास चले जाते हैं। आपके नेता आमतौर पे एक काम और करते हैं कि वो आरएसएस के खिलाफ, आरएसएस की विचारधारा के खिलाफ कभी नहीं बोलते, परिवार के किसी भी संगठन पर नहीं बोलते, संघ परिवार के जो तमाम तरह के क्रियाकलापों में शामिल दिखते हैं। ये दोस्तों एक नया प्रयोग है। मैं समझता हूं कि भारतीय राजनीति में Aam Aadmi Party ने एक बिल्कुल अलहदा प्रयोग किया है। हिंदुत्व आधारित दूसरी पार्टी के रूप में इसका जो उभरना है, ये अगर देखा जाए तो बहुत दिलचस्प है। शिवसेना एक एक्सेप्शन केवल है, लेकिन वो महाराष्ट्र तक सीमित है। लेकिन Aam Aadmi Party ने एक नए ढंग का काम किया। और दूसरी बात, मैं यहीं ठहर कर आपको एक और बात बताऊं कि शिवसेना ने जो किया है उसमें उसका हिंदुत्ववाद बाद का है और उसका जो एक महाराष्ट्र में पिछड़े वर्गों के बीच से जो शिवाजी के नाम पर जो एक राजनीति की गई बाल ठाकरे के दौरान, वो दूसरे ढंग की है। तो उसकी एक सामाजिकता है जो हिंदुत्व के मुखौटे के साथ सामने आई थी। लेकिन Aam Aadmi Party अगर देखा जाए तो इसका कंटेंट वाकई हिंदुत्ववादी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपने, माने Aam Aadmi Party ने दिल्ली में भाजपा को अगर देखा जाए तो उतना नुकसान नहीं पहुंचाया कभी भी जितना कांग्रेस को। कांग्रेस को उसने समेट दिया। ठीक है कि आज सरकार उसकी है, वरना BJP की होती, दिल्ली सरकार, यानी दिल्ली राज्य सरकार की बात कर रहा हूं मैं। लेकिन उसकी जगह अगर Aam Aadmi Party आ गई तो इससे कोई गुरेज नहीं है सेंटर की सरकार को, केंद्र की सरकार को। पंजाब में भी भाजपा कहीं नहीं थी, याद कीजिए, जो भी नुकसान किया वहां पर Aam Aadmi Party ने जाकर, वो कांग्रेस का किया।
BJP तो कुछ थी ही नहीं वहाँ। अकाली दल के सहयोग से उसके कुछ एमपी या कुछ एमएलए जीता करते थे, बहुत कम। मेरे एक पंजाबी दोस्त हैं, लेखक हैं, उन्होंने पिछले कुछ समय बताया था, पहले जब चुनाव का रिजल्ट आया था, उन्होंने कहा कि पंजाब के पिछले चुनाव में उनके कस्बे में जो संघ के लोग हैं, आरएसएस के लोग हैं, उन्होंने एक मुश्त वोट Aam Aadmi Party को दिया। क्यों? क्योंकि वहां BJP जीतने लायक स्थिति में नहीं थी। तो उन्होंने Aam Aadmi Party को वोट देकर कांग्रेस को और अकाली दल को हराने की अपनी जो इच्छा थी उसको एक तरह से उसका इजहार किया। और दोस्तों यही नहीं, इस साल की फरवरी में अगर देखा जाए, फरवरी याद कीजिए, उत्तराखंड का चुनाव हुआ था, गोवा का विधानसभा के चुनाव, वहां Aam Aadmi Party को जो वोट मिले, अगर उसका परसेंटेज आप निकाल लें तो वोट परसेंटेज, तो Bhartiya Janta Party और कांग्रेस के बीच जो जीत हार का फासला था वो लगभग उतना ही था। यानी माना जा सकता है कि Aam Aadmi Party ने अगर चुनाव नहीं लड़ा होता या वो अनुपस्थित रहती इन दोनों राज्यों से, जैसा कि पहले थी, पहले वो अनुपस्थित थी, उसके इमरजेंसी के बाद दिल्ली में वो दूसरे राज्यों में गई, तो निश्चित रूप से Bhartiya Janta Party का जीतना गोवा और उत्तराखंड में बिल्कुल असंभव सा हो जाता। दोस्तों गुजरात में भी कुछ वैसा ही होता नजर आ रहा है, बिल्कुल वैसा ही। यदि गुजरात में Aam Aadmi Party ने पाँच से सात फीसदी वोट मैनेज कर लिए, पाँच से सात फीसदी केवल, ज्यादा नहीं, तो यकीनन कांग्रेस की हालत और पतली हो जाएगी और एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद Bhartiya Janta Party आसानी से गुजरात का चुनाव जीत जाएगी। ये मेरा आकलन है। अगर मैं गुजरात जाऊंगा भविष्य में, निकट भविष्य में चुनाव से पहले, तो शायद मेरा असेसमेंट और व्यापक और ज़्यादा गहरा हो सकता है। दोस्तों अपने हिंदुत्व एजेंडे के बावजूद Aam Aadmi Party कहीं भी अगर देखा जाए तो कहीं भी हिंदुत्ववाद की सबसे बड़ी पार्टी यानी ए टीम Bhartiya Janta Party के कोर वोटर को नहीं तोड़ पाती है। वो बुनियादी तौर पर कांग्रेस के सॉफ्ट हिंदुत्व, सॉफ्ट हिंदुत्व वाले हिंदू मतदाताओं को अपने साथ लाने में कामयाब होती है। यानी जो लोग Bhartiya Janta Party के सांप्रदायिक हिंदुत्व, उग्र सांप्रदायिक हिंदुत्व से नाराज हिंदुत्ववादी लोग हैं, सॉफ्ट हिंदुत्ववादी लोग, वो दरअसल Aam Aadmi Party के मतदाता बन जाते हैं। तो ये उसके Aam Aadmi Party के हिंदुत्व का चुनावी गणित है, जितना मैंने समझा है और जो मैं समझ पा रहा हूं। दोस्तों इसके कारण होता क्या है कि आरएसएस को भी अगर आप देखें तो आरएसएस को भी Aam Aadmi Party से कोई दिक्कत नहीं है, बल्कि उसको लगता है कि जिस तरह से अमेरिका में मतलब हमने कई बार आरएसएस के कुछ इंटेलेक्चुअल्स जो हैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाले, कुछ विद्वान लोग सोशल लाइफ में जो जो काफ़ी सक्रिय हैं, उनसे बातचीत के दरमियान कई बार बात निकलती है तो वो लोग भी कह देते हैं कि भाई हम तो चाहते हैं कि गुजरात सॉरी ये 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 भारत की जो राजनीति है वो अमेरिका जैसी कुछ हो, जहाँ डेमोक्रेट और रिपब्लिकन दोनों लगभग एक ही तरह के हैं और वहाँ न कोई साम्यवादी है, न कोई समाजवादी है, न कोई I mean left है, न कोई I mean centrist उस तरह से है, ले देकर एक ही तरह के सभी लोग हैं। तो वैसी ही आ, मुझे लगता है कि सियासत और सियासी समीकरण आरएसएस पसंद करता है। तो Aam Aadmi Party अगर आ गई है मैदान में और उसका इसी तरह का एजेंडा है तो ये ये मैं समझता हूँ कि आरएसएस के लिए इससे इससे कोई नाराज़गी, कोई कोई दुख या कोई परेशानी की बात नहीं है। दोस्तों, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि गुजरात के इलेक्शन के बाद Aam Aadmi Party का अगला जो निशाना होगा राजस्थान और मध्य प्रदेश जैसे राज्य होंगे। और दोस्तों, आज हमारी दूसरी खबर है Bhartiya Janta Party और केंद्र की सरकार, इसने अभी हाल में भारत में जम्मू कश्मीर सूबे के एक्सेशन के 75 साल मनाए Bhartiya Janta Party ने, और देश के दूसरे संगठनों ने भी मनाया होगा। लेकिन केंद्र सरकार के जो बड़े मंत्री कुछ हैं, Bhartiya Janta Party के जो नेता हैं, आरएसएस के जो नेता हैं, उन्होंने जम्मू कश्मीर से लेकर दिल्ली तक और दूसरे और हलकों में भी संभवतः काफ़ी ऑर्गेनाइज किया समारोह। और इसके साथ ही साथ एक और समारोह पिछले महीने मनाया गया, वो था महाराजा हरि सिंह की एक सौ सत्ताईसवीं जयंती। इसमें तलवार हाथों में लेकर के लोग जम्मू में खासकर जोश के साथ जुलूस में गए, खूब नारे लगाए। जम्मू के डोगरा चौक पर यह जुलूस था और जयंती पर सूबे में सार्वजनिक अवकाश घोषित किया गया। ऐसा जहां तक मेरी याददाश्त है पहली बार किया गया। और जनता के जो अपने समय के महबूब नेता शेख मोहम्मद अब्दुल्ला थे, उनको कोई सम्मान, एक्सेशन का मसला हो या बात का हो, कभी कोई सम्मान हाल के वर्षों में नहीं दिया गया। और जहाँ तक वहाँ पर जम्मू कश्मीर में लोगों के बीच में सरकार खड़ा करने का प्रश्न हो, जनतांत्रिक माहौल बनाने का प्रश्न हो, और एक्सेशन का जो एक क्रेडिट माना जाता है या एक भारत के साथ जम्मू कश्मीर के जुड़ाव की बात की जाती है, तो इतिहास बताता है कि शेख मोहम्मद अब्दुल्ला का कितना बड़ा रोल था। लेकिन शेख साहब की जयंती पर जम्मू कश्मीर में अब अवकाश नहीं घोषित किया जाता है। इधर भाजपा के जो बड़े नेता हैं और केंद्र सरकार के जो मंत्री हैं, जैसा मैंने पहले बताया कि इन्होंने काफ़ी सेलिब्रेट किया और तरह-तरह की बातें जम्मू कश्मीर को लेकर की गई हैं। मैं उनमें से कुछ बातों पर आ, आपके सामने आ, अपनी टिप्पणी पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि वो बातें कहीं ना कहीं इतिहास को डिस्टॉर्ट करती हैं या इतिहास को अपने ढंग से व्याख्यायित करती हैं। वैसे ही जैसे कई बार समाज को, समाज के बड़े नेताओं को, नेताओं के बारे में या अतीत के जो बड़े राष्ट्र नायक हैं उनके बारे में हमारे समाज में बहुत सारी जगहों पर अजीब अजीब तरह की अफवाहें उड़ाई जाती हैं, अजीब अजीब तरह की बातें कही जाती हैं। ठीक वैसे ही हाल के दिनों में जम्मू कश्मीर के बारे में कहा गया। दोस्तों, अभी हाल में जो केंद्र के केंद्र सरकार में कानून मंत्री हैं Kiren Riजिजू साहब, उन्होंने तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू पर कश्मीर के कारण, कश्मीर को लेकर काफ़ी अटैक किया और उन्होंने कहा कि कश्मीर में जो कुछ गड़बड़ अब तक रहा है उसके लिए सिर्फ नेहरू जी की सरकार दोषी है और जवाहरलाल नेहरू व्यक्तिगत तौर पे उसके लिए दोषी हैं। उन्होंने तीन चार बातें कही हैं जो अखबारों ने, टेलीविज़न चैनलों ने बहुत प्रमुखता से सप्ताह में दिखाया पिछले। पहली बात कि नेहरू ने महाराजा हरि सिंह की वो पेशकश ठुकराई थी जिसमें उन्होंने भारत में जम्मू कश्मीर के आज़ादी से पहले ही मिलने की बात की थी। एक तो ये बात उन्होंने कही। दूसरी बात उन्होंने कही कि शर्तों के साथ जवाहरलाल नेहरू ने विलय को मंजूरी दी थी। तीसरी बात उन्होंने कही थी कि अनुच्छेद इक्यावन के बजाय 35 के तहत वो संयुक्त राष्ट्र संघ गए। और चौथी बात कही कि अनुच्छेद 370 को जम्मू कश्मीर में जो लागू किया गया वो नेहरू की जिद थी या नेहरू के कारण ये किया गया। दोस्तों, पहली बात तो मैं ये बता दूं जो बहुत ज़रूरी है और आप सबको मालूम है कि महाराजा हरि सिंह ने 26 अक्टूबर 1947 को मजबूरी में आकर कश्मीर के भारत में सम्मिलन का समझौता किया था। इससे ऐन पहले 25 अक्टूबर को शेख साहब, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला दिल्ली आए थे और समझौते की पृष्ठभूमि बनाने में भारत सरकार को उन्होंने काफ़ी मदद दी थी। तब देश के जो सचिव थे ये स्टेट स्टेट सेक्रेटरी, वो बीपी मेनन साहब फौरन श्रीनगर उड़े और 26 तारीख को एक सेशन के प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किए गए। 27 अक्टूबर को लॉर्ड माउंटबेटन ने उसे मंजूर किया। भारतीय सेना श्रीनगर पहुंची। 30 अक्टूबर को महाराजा ने जनता के नेता यानी जम्मू कश्मीर की आवाम के सबसे महबूब नेता उस समय जो थे शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, उनकी अंतरिम सरकार को अंतरिम प्रशासन के के प्रमुख के तौर पे नियुक्त किया। इसके बाद ही जम्मू कश्मीर के ज़्यादातर जो सीमावर्ती शहर थे, इलाके थे, पाकिस्तानी हमलावरों से उनको लिबरेट कराया जा सका, उनको मुक्त कराया जा सका। 5 मार्च को शेख मोहम्मद अब्दुल्ला प्रधानमंत्री बने जम्मू कश्मीर के, उस समय प्रधानमंत्री का पद था। 20 जून उन्नीस सौ उनचास को कर्ण सिंह को महाराजा ने रिजेंट बनाया और दरबार छोड़ा। 17 अक्टूबर 1949 को दोस्तों 370 संविधान में एडॉप्ट की गई और वो जो एडॉप्ट की गई तो हम सब जानते हैं कि उसके एडॉप्शन में सरदार वल्लभ भाई पटेल, गोपाला स्वामी अयंगर, इस तरह के जो लोग थे, बड़े हमारे देश की आज़ादी की लड़ाई के जो बड़े महत्वपूर्ण लोग थे, इनका अहम रोल था। बल्कि उस समय कुछ समय के लिए नेहरू साहब जो प्रधानमंत्री थे, वो देश से बाहर भी थे। और ये बात जो कह रहे हैं Kiren Riजिजू साहब की ये सब नेहरू ने कराया, नेहरू जी ने किया आ, इस तरह की बात जो कर रहे हैं, उनको शायद ये मालूम नहीं है या उन्होंने शायद इतिहास का ठीक से अध्ययन नहीं किया है। जब आर्टिकल 370 एडॉप्ट किया जा रहा था भारत के संविधान में, तो संविधान सभा में जो लोग बैठे थे उसमें मौजूदा जो सरकार में बैठे लोग हैं Bhartiya Janta Party के, उनके सबसे आदरणीय नेता, सबसे आदरणीय नेता और जनसंघ के संस्थापक, Bhartiya Janta Party के महापुरुष या पूर्वज श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी मौजूद थे। और श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने आर्टिकल 370 का समर्थन किया था। बाकायदे प्रस्ताव जो आया उसको एडॉप्ट करने का उसके पक्ष में वो थे। तो ये बात जरूर Kiren Rijeju साहब को यह भी बात बोलनी चाहिए थी जो उन्होंने नहीं बोली। तो दोस्तों, वो जो ये बात कह रहे हैं, बहुत दिलचस्प बात कह रहे हैं कि नेहरू साहब को महाराजा हरि सिंह ने पेशकश बहुत पहले ही कर दी थी भारत में विलय की। सच यह है कि महाराजा हरि सिंह भारत में विलय के लिए तैयार नहीं थे। और जो बात वो कह रहे हैं Kiren Rijeju, दरअसल वो इस तरह की गलत बयानी है कि शायद वो ये नहीं समझ पाए कि जो महाराजा हरि सिंह ने प्रस्ताव दिया था नेहरू को, वो दरअसल आज़ादी से कुछ समय पहले, और वो जो था स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट का जो था प्रस्ताव, और ये जो प्रस्ताव दिया गया था वो दरअसल केवल भारत को नहीं दिया गया था, वो वो प्रस्ताव दोनों को दिया गया था, दोनों यानी भारत और पाकिस्तान दोनों को। भारत ने उसको खारिज किया और पाकिस्तान ने उसको एक्सेप्ट किया। तो ये मैं समझता हूं कि Kiren Rijeju साहब को ये बात ज़रूर मालूम होनी चाहिए। और चूंकि वो देश के एक बहुत महत्वपूर्ण मंत्री हैं, कानून का मामला वो देखते हैं, इसलिए मुझे लगता है कि नेहरू के बारे में या उनकी सरकार के बारे में और विलय के बारे में, जो सम्मिलन जिसको कह सकते हैं, एक्सेशन कह सकते हैं, उसके बारे में जनता के समक्ष सही बात लाई जानी चाहिए। सच यह है कि सरदार पटेल से लेकर गोपाला स्वामी अयंगर हों या जितने भी लोग हों, इन सब का रोल है। वीपी मेनन का बहुत बड़ा रोल है, महाराजा हरि सिंह का भी रोल है, लेकिन सबसे बड़ा अगर रोल है जम्मू कश्मीर के भारत में विलय का, सम्मिलन का, तो वो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला और जवाहरलाल नेहरू का है। इस बात को कभी भी भूला नहीं जा सकता है। मैं स्वयं नेहरू की कई नीतियों का आलोचक हूँ और उनसे, उनकी कई वैचारिकी से मेरी असहमति भी हो सकती है, लेकिन जम्मू कश्मीर के प्रश्न पर उनका जो व्यू रहा है, उनका जो अप्रोच रहा है, उसको तो मैं क्या, इस देश के राष्ट्रपत, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने भी इंडोर्स किया था। और शायद Kiren Riजिजू साहब को जरूर ये इतिहास का वो अध्याय देखना चाहिए जब महात्मा गांधी महात्मा गांधी जम्मू कश्मीर में सिर्फ एक बार गए थे, सिर्फ एक बार। और वो जो गए थे वो आज़ादी मिलने के कुछ दिन पहले गए थे। एक अगस्त से चार अगस्त के बीच में महात्मा गांधी जम्मू कश्मीर थे और वहां पर जो उन्होंने माहौल देखा उस पर उन्होंने जम्मू आकर प्रार्थना सभा के बाद ये कहा, सार्वजनिक बयान दिया जो अखबारों में प्रिंटेड है, देखा जा सकता है कि मैंने जम्मू कश्मीर जो देखा है और जो लोगों से बात की है उससे तो यही लगता है कि शेख मोहम्मद अब्दुल्ला यहाँ के सबसे प्रिय नेता हैं, जनता उनके साथ है। आज़ाद होने के बाद जम्मू कश्मीर का भविष्य क्या होगा ये जनता तय करेगी। जम्मू कश्मीर की जो जनता तय करेगी उसके साथ भारत रहेगा। ये बात महात्मा गांधी ने कही। और चलते चलते ये भी बता दें कि जिन शेख अब्दुल्ला को आज की सरकार और सत्ताधारी दल खारिज कर रहे हैं और महाराजा हरि सिंह को सबसे बड़ा महानायक बता रहे हैं, ठीक है, उनकी अपनी धारणा है, लेकिन जब महात्मा गांधी जम्मू कश्मीर गए तो उन्होंने खाना और नाश्ता जो है शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की जो धर्मपत्नी है उस समय जो मतलब जो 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 बाहर थी, जेल से बाहर, वो जेल में नहीं थी, शेख साहब बाहर जेल में थे, अकबर जहां के घर यानी शेख साहब की बेगम के घर जाकर महात्मा गांधी ने खाना खाया था, नाश्ता किया था। और तारा देवी, महारानी तारा देवी, महाराजा हरि सिंह की धर्मपत्नी, और कर्ण सिंह बहुत छोटे थे उन दिनों, युवराज थे, महाराजा हरि सिंह, तारा देवी जी और कर्ण सिंह ने उनकी आगवानी की, लेकिन वहां उन्होंने खाने से इनकार किया, सिर्फ बातें की, संभवतः एक गिलास पानी पिया। ये डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है। तो उन्होंने मुलाकात दोनों से की, लेकिन उन्होंने जिस तरह की संबद्धता, जिस तरह की मोहब्बत, जिस तरह का स्नेह शेख हम मोहम्मद अब्दुल्ला जो जेल में थे उनकी बेगम साहिबा के साथ दर्शाई, उनके परिवार के साथ दर्शाई, वो अकल्पनीय है आज के नेताओं को, आज के सत्ताधारी दल के जो प्रमुख लोग हैं उनको। तो ये इतिहास का वो पहलू है जिसे जरूर समझा जाना चाहिए। तो आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।